आज के इस आफ्टनून मैच में आप सभी का स्वागत है परते हुए दर्शक पूरे जोश से उनका बल्ले के बीज से निकला ये शौर्ट क्राउड में गजब का कैच बल्ले बास है इसी फील्डिंग देख कर स्थीने कैप्टन काफी कोश गेंद बास से फील्डरों के बीज गैप ढूलने में ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से आसानी से केला एक रन के लिए वाह क्लीन बैक स्वेंग और ये मैक्सिमम गेंज आएगी बाउंडरी के उपर से चक्के का फाइदा उठाया चे रन अच्छी गेंज अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे है गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीज गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूलना और चौका बटोरा बल्ले बाद को यहाँ जोश में होशनी गवाना चाहिए आसानी से केला एक रन के लिए भीमी गेंद इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्विंग छे रन अच्छी एक्रिसी दिखा रहे हैं गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बड़िया तरीके से गैप ढून्डा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए धीमी गेंद इस स्पिच पे अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्वेंग छे रन अच्छी अकुरिसी दिखा रहे है गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढून्डा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए धीमी गेंद इस पिचपेक अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्वेंग छे रन अच्छी अकुरिसी दिखा रहे है गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए जब ये मारना शुरू करते है तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूनडा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए धीमी गेंद इस स्पिच पे अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्विंग छे रन अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढून्डा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए धीमी गेंद इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा वाह क्लीन बाक स्वेंग चे रन अच्छी अकुरिसी दिखा रहे है गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढून्डा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए भीमी गेंद इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्वेंग चे रन अच्छी अक्यूरिसी दिखा रहे हैं गेंबाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूनने में कामियाब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बड़ियाद तरीके से गैप ढूनना और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए आसानी से खेला है एक रन के लिए धीमी गेंद इस स्पिच पे अच्छा विकल्प होगा वाह क्या क्लीन बाट स्विंग छे रन अच्छी अकुरिसी दिखा रहे है गेंद बाद अपने स्पेल में फील्डरों के बीच गैप ढूनने में काम्याब चार रन के लिए जब यह मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढून्डा और चौका बटोरा बल्ले बास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए आसानी से खेलाए एक रन के लिए भीमी गेंद इस पिच पे अच्छा विकल्प होगा वह क्ली बास्विंग टेरंट वह क्ली बास्विंग टेरंट